नमस्कार आप देख रही हैं next 9 news आमादमी आदमी पार्टी के संजे सिंग इड़ी की कस्टिडी में है मंगलवार कुदिली की एक अदालत में संजे सिंग ने ये कहा था कि उनकी जानको खतरा है अबाम आदमी पार्टी के नेताओं का दावा है कि संजे सिंग के परिवार को परिशान किया जा रहा है आप नेता ने एक प्रेस कॉनफरेंस में दावा किया कि संजे सिंग के परिवार को मांसिक रूप से प्रताडित किया जा रहा है परिवार की मिलने का समय शाम 6-7 होता है लेकिन परिवार को मिलने के लिए घंटो इंतजार करवाया जा रहा है दिलीप पांडे ने कहा कि उनके परिवार के लोगों को मांसिक प्रतार्णा दी जा रही है कानून के हिसाफ से परिवार के लोग मिल सकते हैं मिलने का समयता है और वो है छे से साथ लेकिन जब संजे सिंग से मिलने के लिए परिवार के लोग जाते हैं तो उनके इंतिजार करवाया जाता है दिलीप पांडे ने आगे कहा कि एमांसिक प्रतार्णा की एक तखनीक है जिसका अस्तिमाल एड़ी संजे सिंग के परिवार पर कर रही है इससे पहले संजे सिंग ने अदालत में अपनी जान को लेकर खत्रे की आशंका जतायती इस पर प्रती के लिया देते हुए आपने ताने प्रेस कॉंफरेंस में सवाल उठाते हुए एड़ी के उपर कौन बैटा है जो आधार हीन की रफ्तारी करता है और कोर्ट को भी ना बत आसत में है उसके बारे में बिना कोट को बताया आप उसे कहीं लेकर जाए उपर कौन बैटा है एड़ी की कारवाई पर सवाल उठाते हुए आपने ताने कहा कि जांश टीम ने दस घंटे रेड मारी लेकिन सबूत के नाम पर कागज को एक टुकड़ा भी नहीं मिला तब साथ युन्होंने ईडी और बीजेपी दोनों पर तंज कसते हुए कहा कि ईडी शायद बीजेपी की कोई रूल बुक फोलो कर रही है वरना कोट को यह बाते नहीं कहनी पड़ती ईडी ने संजे सिंग को दिल ली किया आपकारी नितिक होटाले से जुड़े मनी लॉंडरें केस में 4 अक्टूबर को गिरफतार किया था इससे पहले उनके आवास पर कहीं घंटों तक तलाशी भी हुई थी अदालत ने संजे सिंग को इडी की कस्टेडी में बेजा था मंगलवार को कस्टेडी की अब्दी खत्म होने के बाद संजे सिंग को कोट में पेश किया गया अदालत में संजे सिंग ने कहा था कि मुझे रात साड़े 10 बजे कहीं लेकर जा रहे थे इडी को देश्य कुछ और है मैं पूछता हूं कि अगर मैं काउंटर में मारा गया तब क्यों होगा कौन जिमिदार होगा तो उन्होंने कहा कि वो लोग जिमिदार होंगे लेकिन ज